आप देख रहे हैं दखल NEWS.
आतंकी मसूद को फिर बचाया चीन ने। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा, जब भारत को पीड़ा होती है तो राहुल गांधी खुश होते हैं। सुषमा स्वराज की खरी खरी, अगर इमरान खान इतने उदार हैं तो हमें मसूद अजहर को सौंप दें। विंध्या इलाके में गुंडाराज, बच्चों का अपहरण और सरेआम फायरिंग, पुलिस नहीं ले रही सबक। ग्वालियर के जयारोग्य ट्रामा सेंटर में हैवानियत, एक नाबालिग मानसिक रोगी को बेरहमी से घसीट घसीट कर पीटा गया। बाजे वालों ने जताया कमलनाथ का आभार, कांग्रेस कार्यालय पर बजा बाजा। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। संयुक्त राष्ट्र में मसूद अजहर को आतंकी घोषित करने के प्रस्ताव पर चीन द्वारा लगाई गई रोक को लेकर भारत ने दुख जताया है। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्वीट कर केंद्र सरकार की विदेश नीति पर सवाल उठाए। तो केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा, जब भारत को पीड़ा होती है तो राहुल गांधी खुश होते हैं। भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि आतंकवादी मसूद अजहर को ग्लोबल आतंकी घोषित करने पर आज चीन को छोड़कर पूरी दुनिया भारत के साथ खड़ी है। ये एक तरह से भारत की कूटनीतिक जीत है। आतंकवादी मसूद अजहर को ग्लोबल आतंकी घोषित करने के लिए इस बार प्रस्ताव अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस लेकर आया। चीन को छोड़कर बाकी सभी देशों ने इस प्रस्ताव को सपोर्ट किया। चीन के इस कदम से भारत और भारतवासी बहुत दुखी हैं। रविशंकर प्रसाद ने इस दौरान पूछा कि क्या मसूद अजहर जैसे नृशंस हत्यारे के मामले में कांग्रेस का स्वर दूसरा होगा? राहुल गांधी के ट्वीट से ऐसा लगता है कि उन्हें इस बात से खुशी है। भारत को जब भी पीड़ा होती है तो राहुल खुश क्यों होते हैं? राहुल गांधी से मेरा सवाल है कि 2009 में यूपीए के समय में भी चीन ने मसूद अजहर पर यह टेक्निकल ऑब्जेक्शन लगाया था, तब भी आपने ऐसा ट्वीट किया था क्या?
अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी के मामले में भी कांग्रेस का स्वर दूसरा होगा। The BJP would like to highlight today that would the Congress party adopt a different voice even in case of a cruel killer and global terrorist like Masood Azhar?
ये बात मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं कि राहुल गांधी का ट्वीट हमने देखा है और मैं उसको पढ़ रहा हूं आपके सामने। Weak Modi is scared of Xi. Not a word comes out of his mouth when China acts against India. क्या राहुल गांधी जी, आपको भारत को पीड़ा जब होती है तो आपको खुशी क्यों होती है? Why is Rahul Gandhi in a celebratory mood when the country stands pained by this kind of attitude of China? That is the larger question.
Ravishankar Prasad ने तीखा हमला बोलते हुए कहा कि राहुल गांधी जी आज आपकी विरासत के कारण ही चीन सुरक्षा परिषद का सदस्य है। उन्होंने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री नेहरू ने भी सुरक्षा परिषद में चीन को सीट दी थी। इससे पहले संयुक्त राष्ट्र में चीन द्वारा मसूद अजहर के खिलाफ प्रस्ताव का विरोध किए जाने के बाद राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए मोदी सरकार की विदेश नीति पर सवाल उठाए थे। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कहा कि पाकिस्तान जब तक अपनी जमीन से चल रहे आतंकी संगठनों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करता, तब तक भारत की उससे कोई बातचीत नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि आतंकवाद और बातचीत साथ-साथ नहीं चल सकते। अगर इमरान खान इतने उदार हैं तो हमें मसूद अजहर सौंप दें। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कहा कि पाकिस्तान को अपनी खुफिया एजेंसी आईएसआई और अपनी सेना पर नियंत्रण करने की जरूरत है, जो बार-बार द्विपक्षीय रिश्तों को बर्बाद करने पर तुले हैं। उन्होंने कहा कि हम आतंकवाद पर बात नहीं चाहते, हम उस पर कार्रवाई चाहते हैं। आतंक और बातचीत साथ-साथ नहीं चल सकते। बालाकोट हमले पर स्वराज ने कहा कि भारत ने खासतौर पर आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के ठिकानों को निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि जैश की तरफ से पाकिस्तानी सेना ने हम पर हमला क्यों किया? आप न सिर्फ जैश को अपनी जमीन पर पाल रहे हैं, बल्कि उन्हें वित्त पोषित भी कर रहे हैं। और जब पीड़ित देश प्रतिरोध करता है तो आप आतंकी संगठन की तरफ से उस पर हमला करते हैं। उन्होंने कहा, अगर इमरान खान इतने उदार हैं तो उन्हें हमें मसूद अजहर को सौंप देना चाहिए। विदेश मंत्री ने कहा कि भारत के पाकिस्तान से अच्छे रिश्ते हो सकते हैं, लेकिन पड़ोसी देश अपनी जमीन पर आतंकी समूहों के खिलाफ कार्रवाई करे।
आप कहते हैं आप बातचीत चाहते हैं, आप टेरर पर बात करना चाहते हैं, और आपके यहाँ का टेररिस्ट जैश ए मोहम्मद हमारे यहाँ पुलवामा में आके 40 बहादुर जवानों की हत्या करके चला जाता और विद इन मिनट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं वो लोग। और आप हैं कि आपके विदेश मंत्री कहते हैं कि हाँ वो मसूद अजहर पाकिस्तान में है, मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक वो अनवेल है, लेकिन इतना बीमार है कि घर के बाहर नहीं निकल सकता। और चंद दिन बाद आपके आर्मी के स्पोक्स पर्सन कहते हैं मसूद अजहर तो पाकिस्तान में है ही नहीं।
उसामा बिन लादेन भी आपके यहाँ नहीं था। कसाब, कौन कसाब, कैसा कसाब, किसका कसाब, हमारा तो ही नहीं।
कभी बेहद सुरक्षित माना जाने वाला मध्य प्रदेश अब दिन पर दिन हत्या, बलात्कार, अपहरण, फिरौती, चोरी, डकैती जैसे अपराधों का ठिकाना बनता जा रहा है, जिसमें सबसे बुरा हाल विंध्य इलाके का है। पहले दो जुड़वा बच्चों का अपहरण और फिरौती लेने के बाद भी बच्चों की हत्या कर दी गई, लॉ एंड ऑर्डर की पोल खोल कर रख दी, मगर पुलिस प्रशासन की नींद नहीं टूटी और एक के बाद एक अपराधों की संख्या में इजाफा होता रहा। चार बच्चे अभी भी लापता हैं और अपराधी जगह-जगह गोली चलाते नजर आ रहे हैं। इस सीसीटीवी वीडियो को देख लीजिए। पांच लाख रुपए की फिरौती न देने पर एक अपराधी ने धमकाने के लिए सरेआम गोलियां चलाई। सतना में अपराधियों के हौसले इतने बुलंद हैं कि बदमाश निखिल यादव ने पहले फिरौती के लिए चिट्ठी भेजी और बाद में सरेआम गोलियां चलवाई। पूरा सतना खौफ के आगोश में है। व्यापारियों में दहशत है, व्यापारियों में भारी आक्रोश है। सुरक्षा की मांग को लेकर व्यापारी बड़ा कदम उठाना चाहते हैं। शहर में आईजी, डीआईजी सहित कई आला अधिकारी मौजूद हैं, लेकिन अपराधों पर नियंत्रण इनके बुते से बाहर नजर आ रहा है। लगता है सरकार और तंत्र नाम की चीज विंध्या इलाके में है ही नहीं। सतना चैम्बर ने पिछले दिनों पांच अपहृत बच्चों में से एक बच्चे की हत्या पर आक्रोश व्यक्त करते हुए पुलिस अधीक्षक से बाकी अपहृत बच्चों को सकुशल वापसी की मांग की थी। इस दुखद घटना से आमजन उबर भी नहीं पाया और जिले के अलग-अलग थानों में पांच मासूम बच्चों के अपहरण के मामले दर्ज हुए हैं। इन बच्चों की उम्र सात वर्ष से कम और दो बच्चों की उम्र बारह वर्ष के करीब है, जिनमें से एक अपहृत बालक की नृशंस हत्या कर दी गई है। इस दुखद घटना से जन आक्रोश बढ़ रहा है। बाकी बच्चों के अपहरण की घटना में पुलिस अभी तक अपराधियों तक पहुंच पाने में सफल नहीं हो पाई है। छत्तीसगढ़ के कांग्रेस सरकार के राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल ने सांसद विक्रम उसेंडी के उपनाम से संबंधित आपत्तिजनक टिप्पणी की है। इसका विरोध करते हुए युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने राजस्व मंत्री अग्रवाल के विरुद्ध नारे लगाते हुए उनका पुतला जलाया।
जगदलपुर के स्थानीय कोर्ट चौक पर युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने राज्य के राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल के खिलाफ जमकर नारे लगाए और उनका पुतला फूका। युवा मोर्चा जिलाध्यक्ष रजनीश पाणिग्रही ने बताया कि राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल ने भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ आदिवासी नेता विक्रम उसेंडी के उपनाम से संबंधित आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, जिसके विरुद्ध भाजपा युवा मोर्चा द्वारा सांकेतिक तौर पर पुतला दहन किया गया।
मंत्री और जयसिंह अग्रवाल जी राजस्व मंत्री हैं कांग्रेस सरकार से, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष वरिष्ठ आदिवासी नेता सम्माननीय विक्रम उसेंडी जी के संबंध में आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। इसके विरोध में भारतीय जनता युवा मोर्चा के द्वारा आज पुतला दहन कर विरोध प्रदर्शन किया गया। भारतीय जनता पार्टी और युवा मोर्चा के साथियों का मानना है कि कांग्रेस के लोग आदिवासी समाज के लोगों का अपमान कर रहे हैं और विक्रम उसेंडी जी पूरे प्रदेश के आदिवासी समाज के वरिष्ठ नेता हैं और सांसद भी हैं। ऐसे वरिष्ठ नेता के और आदिवासी समाज के नेता के ऊपर मैं ऐसा आपत्तिजनक टिप्पणी करके उनके सरनेम के संबंध में यह एक घोर निंदा के पात्र है। भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा बस्तर जिला इसका निंदा करता है।
पाणिग्रही ने बताया कि कांग्रेस के नेता निरंतर आदिवासी समाज के लोगों का अपमान कर रहे हैं। विक्रम उसेंडी सांसद होने के साथ साथ आदिवासी समाज के वरिष्ठ नेता भी हैं, जिनके विरुद्ध आपत्तिजनक टिप्पणी करना घोर निंदनीय है।
ग्वालियर में मानवता को शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है। घटना जयारोग्य ट्रामा सेंटर की है, जहां नाबालिग मानसिक रोगी को बेरहमी से घसीट कर पीटा गया है।
ग्वालियर के जयरोग ट्रामा सेंटर में कर्मचारियों ने अमानवीयता की हदें पार कर दी। एक नाबालिग मानसिक रोगी को बेरहमी से घसीट घसीट कर पीटा गया। मासूम दर्द से चिल्लाता रहा, लेकिन कर्मचारियों को मासूम पर रहम नहीं आया। बताया जा रहा है कि चौदह साल का एक नाबालिग मानसिक रोगी ट्रामा सेंटर में दाखिल हुआ। गार्डों के रोकने के बाद भी जब वह नहीं रुका तो ड्यूटी डॉक्टर ने कर्मचारियों से नाबालिग को बाहर निकालने के निर्देश दिए। बस फिर क्या था, कर्मचारियों ने मानवता की सारी हदों को लांघते हुए मासूम को घसीट कर ट्रामा सेंटर से बाहर कर दिया। जब मासूम जान बचाकर अंदर की तरफ़ भागा तो दोबारा उसे पकड़ लिया गया। खून से लथपथ दर्द से करा रहे मासूम की हालत देख लोगों की आँखों में आँसू आ गए। लोगों के निवेदन करने पर भी कर्मचारियों ने मासूम को नहीं छोड़ा। बताया जाता है कि मासूम मानसिक रोगी होने के साथ ही विकलांग भी है। मासूम अपना एक हाथ पहले ही खो चुका है। जब इस अत्याचार का वीडियो वायरल हुआ, तब कहीं जाके अस्पताल प्रबंधन हरकत में आया। आनन फानन में ड्यूटी पर मौजूद दो गार्डों, सुल्तान बघेल और कमल किशोर को नौकरी से हटा दिया गया। मारपीट करने वाला खुद को कर्मचारी बता रहा था, जबकि अस्पताल प्रबंधन के मुताबिक वीडियो में दिखाई देने वाला कोई अटेंडेंट था।
समय ब्रेक का है। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहिए दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
मैं कोस्ट गार्ड नहीं, पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नज़र है।
I am not a sniper पर देश के दुश्मनों को बेझिझक शूट कर सकती हूँ।
मैं कोई पुलिस या आर्मी ऑफिसर नहीं, पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछताछ मैं अच्छी तरह से कर सकता हूँ।
ये कोई चेक पोस्ट नहीं, पर यहाँ से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ।
मैं कंप्यूटर से घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ।
कोई भी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी, ओहदे या तजुर्बे की ज़रूरत नहीं। जहाँ हो, वहीं से देश की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी निभाएँ। देश का सच्चा सिपाही बने। जय हिंद।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। दिव्यांग जनों को मतदान में कोई दिक्कत नहीं हो, इसके लिए विशेष इंतजाम किए जा रहे हैं। प्रशासन अकादमी में दिव्यांग जनों के सुगम मतदान हेतु प्रणाली का संवेदीकरण तथा प्रशिक्षण पर कार्यशाला का आयोजन किया गया है। दिव्यांगों की वोटिंग शत प्रतिशत हो सके, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। पिछली बार विधानसभा चुनाव में इकसठ प्रतिशत दिव्यांगों ने अपने मताधिकार का उपयोग किया था। तब साढ़े तीन लाख दिव्यांग चिन्हित किए गए थे।
इस बार क्या टारगेट रहा है सर आपका?
देखिए, विधानसभा निर्वाचन में हमने लगभग साढ़े तीन लाख दिव्यांगजनों का चिन्हांकन किया है और उसमें लगभग इकसठ प्रतिशत लोगों ने वोट डाला है। ये मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी उपलब्धि है, क्योंकि हम लोग सभी को सभी के पास वॉलंटियर भेजकर और ऑनलाइन पद्धति से सभी से हमने रिक्वेस्ट किया है कि भाई आप हमें बताइए कि आपको वोट डालने के लिए क्या मदद चाहिए। किसी ने बोला हमें सिर्फ पास दे दीजिए, हम अपने आप पहुँच जाएँगे मतदान केंद्र, हम वोट डालेंगे। कुछ लोगों ने कहा कि हमें गाड़ी का भी ज़रूरत है, कुछ लोगों ने कहा कि हमें एक आदमी भी साथ में चाहिए चूँकि हमें वो समझ में नहीं आता है, हम नेत्रहीन हैं, तो हमने उस आदमी का व्यवस्था किया। इस प्रकार के हम एक जो पोर्टल है हमारा सुगम्य पोर्टल, उस सुगम्य पोर्टल के माध्यम से इन सभी को मदद पहुंचाया है और हम इस बार ये टारगेट रख रहे हैं कि इस इकसठ प्रतिशत को बढ़ाकर हम कम से कम पचहत्तर प्रतिशत करें।
निर्वाचन आयोग चाहता है कि इस लोकसभा चुनाव में दिव्यांग शत प्रतिशत मतदान करें। आयोग के अधिकारियों ने बताया कि तेरह जिले चिन्हित किए गए हैं जो अति संवेदनशील हैं। वहां तेरह कंपनियां लगाई जाएँगी। हमारा उद्देश्य है शांतिपूर्ण और सौ फीसदी मतदान हो, इसका प्रयास जारी है। वहीं सुगम पोर्टल के माध्यम से दिव्यांगों को सुविधा मुहैया करा के प्रयास किया जा रहा है कि सौ प्रतिशत वोटिंग कराई जा सके। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ बेरोजगारी दूर करने के लिए युवाओं को जानवर चराने और बैंड बजाने की ट्रेनिंग देना चाहते हैं। कमलनाथ की इस प्लानिंग का हर तरफ मजाक उड़ाया जा रहा है, लेकिन बैंड वालों ने भोपाल में कांग्रेस मुख्यालय पर बैंड बजाकर कमलनाथ के प्रति आभार प्रकट किया है। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री कमलनाथ के ढोर चराने की ट्रेनिंग और बेरोजगारों से बैंड बजवाने का हर तरफ मजाक बनाया जा रहा है। कांग्रेस नेता भी इस मसले पर दबी जुबान में कमलनाथ की आलोचना कर रहे हैं। ऐसे में एक बैंड वाले ने कांग्रेस मुख्यालय पर बैंड बजाकर कमलनाथ के फैसले का स्वागत किया है। पीसीसी के बाहर शगुन बैंड के अपनी प्रस्तुति दी और छिंदवाड़ा में बैंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खोलने पर आभार व्यक्त किया।
शगुन बैंड से और सुनील पंत जी अनिल बंदरे जी और मैं यही चाहता हूँ अपने माननीय मुख्यमंत्री जी से कि समाज के लिए कुछ करें और गैर वालों को आगे बढ़ाएँ, क्योंकि हम लोग भी आपके बहुत ही ज़्यादा होगा।
कांग्रेस कार्यालय पर बैंड पार्टी ने देशभक्ति गीतों पर अपनी प्रस्तुति दी। जो लोग बैंड बजा बजा कर अपनी आजीविका चलाते हैं, उस वर्ग ने कमलनाथ सरकार के इस फैसले का स्वागत कर खुशी ज़ाहिर की है। उनका कहना है कि इस तरह के ट्रेनिंग स्कूल खोलने से उनके रोज़गार के साधन को बढ़ावा मिलेगा।
अब मैं, मुझे पूरा प्रकरण आज मैंने समाचार पत्रों में देखा है, उसमें उमाशंकर जी शायद बोले भी हैं। हम चाहेंगे कि उसकी जिस भी प्रक्रिया की अगर कोई जाँच होती है तो जाँच होनी चाहिए और दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त, कठोर से कठोर कार्रवाई हो, पर कार्रवाई करना ये विभाग और पुलिस का काम।
मंडला में पुलिस ने स्मैक के साथ राज्यसभा सदस्य संपतिया उइके के बेटे सत्येंद्र उइके और दो अन्य युवकों को गिरफ़्तार किया है। पुलिस ने तीनों को चेकिंग के दौरान कार में पकड़ा है। इनके पास से छोटी छोटी पुड़ियों में स्मैक मिली है। Mandla SP R R S Parihar ने बताया कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर ज़िले में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। पॉलिटेक्निक कॉलेज के पास सफ़ेद रंग की होंडा ब्रियो कार का चालक पुलिस को देखते ही तेज रफ्तार से भागने लगा। इस पर पुलिस ने उस गाड़ी का पीछा किया। कार में तीन युवक बैठे हुए थे। कार रोककर उसने तेज़ी से भागने के संबंध में पूछताछ की गई तो वे जवाब देने से ही घबराने लगे। तीनों युवकों व कार की तलाशी ली गई। इस पर सत्येंद्र उइके के पास से स्मैक की सत्रह पुड़िया, शाहरुख के पास से दस पुड़िया और अभिषेक के पास से स्मैक की चौदह पुड़िया मिली। पुलिस ने तीनों के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट का पंजीबद्ध कर लिया है। सत्येंद्र उइके राज्यसभा सदस्य संपतिया उइके का बेटा है। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर टिकट के लिए अपना दावा ठोकने वाले सभी प्रत्याशी कार्यकर्ताओं के साथ अपना दम दिखा रहे हैं। कांग्रेस के गोविंद गोयल भी भोपाल लोकसभा सीट से टिकट की मांग कर चुके हैं। कांग्रेस के कोषाध्यक्ष गोविंद गोयल अपने समर्थकों की भारी भीड़ के साथ कांग्रेस कार्यालय और कमलनाथ के बंगले पहुँचे। गोयल के समर्थकों का कहना है कि भोपाल के लोकल व्यक्ति को टिकट दिया जाए, बाहरी प्रत्याशियों को नहीं।
चुनाव के लिए पुलिस ने अपनी व्यवस्था को दुरुस्त करना शुरू कर दिया है। छतरपुर में आईजी ने विभिन्न पुलिस स्टेशन का दौरा किया और व्यवस्था चाक चौबंद करने के लिए निर्देश दिए। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद आचार संहिता लगते ही पुलिस ने चुनाव की तैयारियाँ शुरू कर दी। इसी तैयारी का निरीक्षण करने सागर संभाग के आईजी सतीश सक्सेना ने छतरपुर का दौरा किया और ज़िले के थानों में चुनावी तैयारियों की जानकारी ली और चुनाव के लिए थाना पुलिस को निर्देश दिए। आईजी लोकसभा चुनाव में ज़िले के गुंडों और माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई कर उन्हें जेल की सलाखों में भेजने को कहा गया है। इस दौरान कोई गड़बड़ी न हो सके, इसके लिए खास इंतज़ाम किए गए हैं। समय ब्रेक का है, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे, आप देखते रहिए दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
मैं कोस्ट गार्ड नहीं, पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नज़र है।
I am not a sniper पर देश के दुश्मनों को बेझिझक शूट कर सकती हूँ।
मैं कोई पुलिस या आर्मी ऑफिसर नहीं, पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछताछ मैं अच्छी तरह से कर सकता हूँ।
ये कोई चेक पोस्ट नहीं, पर यहाँ से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ।
मैं कंप्यूटर से घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ।
कोई भी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी, ओहदे या तजुर्बे की ज़रूरत नहीं। जहाँ हो, वहीं से देश की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी निभाएँ। देश का सच्चा सिपाही बने। जय हिंद।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ सीमा पर पुलिस लगातार नक्सलियों के खिलाफ एक्शन ले रही है। जंगल में सर्च के दौरान जगह-जगह नक्सलियों का डंप किया सामान बरामद हो रहा है। नक्सलवादी इमरजेंसी के लिए इस तरह सामान डंप करके रखते हैं।
राजनांदगांव जिला पुलिस बल, आईटीबीपी और डीआईजी की संयुक्त टीम को क्षेत्र में लगातार नक्सलवादियों के खिलाफ सफलता मिल रही है। जिले की उत्तर पश्चिम सीमा क्षेत्र से लगे छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के ठिकानों को मुफीद समझते हुए नक्सलियों ने जमीन के नीचे सैकड़ों जगह सामान डंप करके रखा है। सुरक्षा बलों के द्वारा एक के बाद एक सर्चिंग अभियान चलाकर इसे बरामद किया जा रहा है। कुछ दिन पूर्व कोरबा गाँव के पास पुलिस द्वारा खोले गए बेस कैंप से अब पुलिस नक्सल विरोधी अभियान को तेज गति से चलाए हुए है। पुलिस ने गातापारा क्षेत्र के कोटमी और नकटी घाटी के जंगल से नक्सलियों के दो डंप बरामद किए। इस डंप में भारी मात्रा में नक्सलियों के दैनिक उपयोग का सामान के साथ पाइप बम भी मिला है। बीते एक माह के भीतर ही पुलिस ने अलग अलग जगहों से नक्सलियों के लगभग 10 डंप बरामद किए हैं। हाल ही में बरामद हुआ डंप भी नक्सलियों ने जमीन के नीचे एक स्टील के ड्रम में गाड़ कर रखा था। माना जा रहा है कि नक्सलवादी क्षेत्र में भारी मात्रा में डंप बरामद के चलते किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे।
रीवा में एक युवक ने अपनी बहन और भांजे पर चाकू से हमला कर दिया। इस हमले में बच्चे की मौके पर ही मौत हो गई और उसकी मां गंभीर रूप से घायल है। इस घटना के बाद से आरोपी फरार है। पुलिस आरोपी की तलाश कर रही है।
रीवा विश्वविद्यालय थाने के अनंतपुर में एक युवक ने अपने रिश्ते के भांजे आठ साल के बच्चे के गले और आंख पर चाकू से हमला कर दिया, जिससे बच्चे की मौके पर ही मौत हो गई और उसकी मां नीतू दुबे इस हमले में गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल महिला को गंभीर हालत में संजय गांधी अस्पताल में भर्ती किया गया, जहां महिला का इलाज चल रहा है।
किराए के मकान से करीब एक महीने से वहाँ पे रह रहे हैं। हस्बैंड इनके महिला के दिल्ली में काम करते हैं, चार पाँच दिन पहले यहाँ पे आए हुए थे। अभी दिन में हस्बैंड जब चले गए तो उसके बाद कोई एक व्यक्ति वहाँ पे आया है और आकर के उसने जो है चाकू से हमला किया है महिला के ऊपर भी और बच्चे को भी लगी है उसमें, जिसकी वजह से बच्चे की डेथ हो गई है। प्रारंभिक रूप से कुछ इन्फॉर्मेशन महिला के थ्रू नहीं मिल पा रही थी। बाद में जब महिला थाना प्रभारी से बातचीत करवाई गई तो उसके बाद उन्होंने एक व्यक्ति का नाम बताया है जो उनके ही जान पहचान का व्यक्ति है और उसने जो है वो ये घटना कारित की है। घटना के कारणों के बारे में कुछ हम लोगों को जानकारी मिली है, मगर क्योंकि वो इस प्रकार की है कि उसको अभी साझा नहीं करना चाहते हैं, लेकिन ये आपस में लोग जान पहचान के ही हैं, कुछ अंदर का पारिवारिक मामला या व्यक्तिगत मामला प्रतीत हो रहा है।
सूत्रों के मुताबिक आरोपी रिश्ते में मृतक बच्चे का मामा और घायल महिला का भाई लगता है। महिला का पति विजय दुबे पाँच दिन पूर्व ही दिल्ली से रीवा आया था। पति को अगले दिन वापस दिल्ली जाना था, इस वजह से वह मंगलवार को गांव गया था। तभी आरोपी महिला के पास पहुंचा और मां बेटे पर चाकू से अनगिनत प्रहार कर दिए। घटना को अंजाम देकर आरोपी फरार हो गया है। इस घटनाक्रम के पीछे की कहानी अभी सामने नहीं आई है। पुलिस पूरे मामले की तफ्तीश कर रही है।
छतरपुर के खजुराहो में एक बड़ा हादसा हुआ। टूरिस्ट मिनी बस की टक्कर तेज रफ्तार कार से हो गई। इस हादसे में एक व्यक्ति को अपनी जान गंवानी पड़ी।
छतरपुर के खजुराहो में भीषण सड़क हादसा हुआ। घटना उस समय हुई जब विश्व पर्यटन स्थल खजुराहो में कोलकाता की टूरिस्ट यात्री मिनी बस तेज रफ्तार कार से टकरा गई, जिससे बस का संतुलन बिगड़ गया और वो पेड़ से टकराकर पलट गई। घटना की जानकारी लगते ही डायल हंड्रेड मौके पर पहुँची। घायलों को खजुराहो स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि एक दर्जन यात्री घायल हो गए। घायल यात्रियों में काशीनाथ, शिप्रा और लक्ष्मी प्रवीण चौधरी की हालत गंभीर बनी हुई है।
हम आज आखिरी टूर था हमारा, घूमने के लिए आया था तो हम सतना स्टेशन पर जा रहे थे, वही खजुराहो छोड़ के कुछ दूर जाने के बाद वो उल्टा दिक से एक प्राइवेट कार आ करके हमारा गाड़ी पर धक्का लगाया वो हमारा गाड़ी पलट गया। वो गाड़ी पर ड्राइवर लेकर के चौदह आदमी था, ड्राइवर भी इंजर्ड हुआ है।
टेंपो ट्रैवलर्स जो कलकत्ता से आ रही थी और एक डिज़ायर गाड़ी के बीच में भयानक एक्सीडेंट हुआ है। इसमें करीब करीब पंद्रह सोलह लोग बहुत गंभीर रूप से घायल हैं। एक की डेथ अभी तक मालूम पड़ी है, जो जिला चिकित्सालय लाया गया है। बाकी सब घायलों का इलाज चल रहा है। इसमें से कम से कम तीन पेशेंट ज़्यादा सीरियस हैं। उनका प्राथमिक इलाज करके शायद ग्वालियर भेजने की व्यवस्था की जाएगी।
जिस तरह का माहौल आजकल के बच्चों के लिए मिल रहा है, उसे देखते हुए लगता है मानो सभी बच्चों में टैलेंट पहले से कूट कूट के भरा हुआ है। इसी को देखते हुए शिल्पा शेट्टी के बेटे वियान राज कुंद्रा का टैलेंट देखकर शिल्पा बड़ी हैरान हो गई, जिसका वीडियो शिल्पा ने इंस्टा पर शेयर किया। वीडियो में बेटे वियान बाहुबली प्रभास की नकल करते हुए नजर आए।
एस एस राजमौली की ऐतिहासिक फ़िल्म बाहुबली आज भी चर्चा में बनी हुई है। ये फ़िल्म भारतीय सिनेमा को नए स्तर पर लेकर गई। मूवी के पावरफुल स्टंट सीन और दमदार गाने आज भी लोगों को याद हैं, जिनकी फ़ैन लिस्ट बहुत लंबी है। बाहुबली फैंस की लिस्ट में शिल्पा शेट्टी के बेटे वियान राज कुंद्रा का नाम भी अब जुड़ गया है, जिसका एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वे प्रभास की नकल उतारने की कोशिश कर रहे हैं। राज कुंद्रा शिल्पा शेट्टी के बेटे का ये वीडियो इंस्टा पर शेयर किया गया। वीडियो में टीवी पर बाहुबली पार्ट वन का फ़ेमस सीन चल रहा है, जिसमें प्रभास शिवलिंग को कंधे पर उठा रहे हैं। प्रभास की नकल करते हुए वियान हाथ में कुर्सी उठा और who who Prabhas की तरह सीन करने की कोशिश कर रहे हैं। बाद में वो कुर्सी को नीचे रखकर डांस करते हैं। आठ साल के वियान का ये वीडियो काफ़ी मज़ेदार है। शिल्पा ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा है कि पता नहीं कहाँ से वियान ये सब सीख रहा है। उसने अभी तक ये फ़िल्म भी नहीं देखी है। इसे जीन्स कहते हैं। इस वीडियो में सबसे फनी बात यह है कि वियान लिपसिंग करने की कोशिश कर रहा है, जबकि उसे गाने के बारे में कुछ पता नहीं है।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में। कहीं जाइएगा नहीं, भैरन समाचार सुनाएँगे आपको जर्जर भोपाली।
नमस्कार भेरण समाचार में आपको welcome कर रहा हूँ और भैया चुनाव की घोषणा हो गई है और नेता तो ऐसे भेरान लगे बता रहा हूँ। कल एक नेताजी रात में ही ना उठ के अपने पत्नी के पैर छूने लगे, बोले वोट दो।
रात में ही ये होने लगा है, बता रहे हो, ऐसे ऐसे भेराने लगे नहीं होता। ये एक भाई साहब उठ के ना रात में भाग लिए, वो वहाँ पहुँच गए अपनी पार्टी कार्यालय, बोले टिकट दो टिकट दो, नींद में ऐसे ऊँघते ऊँघते हुए। बता रहे हो ये तो ऐसे ऐसे भेराने लगे ये लोग। हाँ ये होने वाला है। और बता रहे हो जो मांगना है मांग लो इनसे, इस समय अब चुनाव आ गया है, जो मांगना है मांग लो, दारू की बोतलें जितनी मांगना है, जो पैसा वगैरह मांगना है, जो लिस्ट बना लो एक, क्योंकि अभी ये दे देंगे फिर बाद में पकड़ में नहीं आएंगे। वो बता रहे हो चुनाव है ना ये सात चरणों में होने वाला है। और चुनाव ये चरणों में क्यों होता है ये पता है तुम्हें? चरणों मतलब होता है कि पहले ये आएंगे तुम्हारे चरण छुएंगे, वोट दो वोट दो दो, अरे उसके बाद क्या है, जैसे चुनाव ख़त्म हुआ फिर तुम इनके चरण ढूंढते फिरना, हाँ फिर इनके चरण नहीं मिलेंगे, बहुत मुश्किल होता है, बहुत तकलीफ होती है। वो एक भैया अभी अभी कुछ दिन पहले एक बेहतरीन किस्म का कांड हुआ, जूता जूता कांड मालूम है? वो सांसद महोदय ने चार सेकंड या पाँच सेकंड में सात बार जूते ढबा ढब ढबा ढब मार दिए विधायक को। तो ये तो, तो चल रहा है, बता रहे हूँ। वो उसमें क्या है, मोदी जी का कहना है, मित्रों हमने जूते को मजबूत किया है, जूता मजबूत होगा तो बूथ भी मजबूत होगा, बूथ की जगह वोट मजबूत हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा? अरे बताओ ना। जूते की फैक्ट्रियां खुलेंगे, नया स्टार्टअप होगा, मजबूत जूते बनेंगे, होगा कि नहीं होगा? इस पर राहुल गांधी का कहना है, राहुल गांधी कह रहे हैं कि देखिए भैया ये सरासर अन्याय है भैया, केवल जूते मारे उन्होंने, चप्पलें भी मारना चाहिए था भैया, ये अन्याय है चप्पलों के साथ। हाँ भैया ये अन्याय हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, चप्पलों को भी महत्व देना चाहिए भैया। ये तो चल लिया है भैया। और मैं बता रहा हूँ ये ये जो चुनाव में खड़े होंगे नेता, इनको अपना है ना आपराधिक रिकॉर्ड है देना पड़ेगा, तीन विज्ञापन देने पड़ेंगे। और मैं कह रहा हूँ तीन विज्ञापन होगा क्या? इनके भैया अपराधों के रिकॉर्ड बहुत बड़े बड़े हैं, कई मर्डर किए हैं, कईयों ने कुछ किए है, ये तो इसे आसान थोड़ी है इतना। और एक समाचार ये सुन लो भैया, कमलनाथ सरकार युवाओं को है ना बैंड बजाने की ट्रेनिंग दे रही है भैया। वही ट्रेनिंग सीख के बैंड बजाएंगे, धपा धप धपा धप पी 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 पी। और मैं बता रहा हूँ कितना कंपटीशन हो जाएगा बैंड वालों में, ये बहुत सस्ती मिलने लगेंगे। और दूसरी बात ये बता रहा हूँ, ये जैसे इनको बैंड बजाना सिखा रहे हो, अभी आ रहे चुनाव, अब देखते हैं किसका बैंड बजाती हैं, ये तो भाई चुनाव में पता लगेगा। हाँ, और ये खबर इधर पे देख लो, ये हार्दिक पटेल है ना जो, ये कांग्रेस में शामिल हो गए। और मैं बता रही हूँ ये पटेल वटेल इनके आरक्षण के लिए इतने आंदोलन किए, इनको इकट्ठा किया, पटेलों को मूर्ख बनाया। बता रहे हो आरक्षण वारक्षण तो मिला नहीं उनको, ये ये तो है ना इनको है ना कांग्रेस में जगह मिल गई, इनको बनना था नेता और बन गए। और पटेल अटेल जाए बाढ़ भी है, इनकी नेतागिरी चलेगी। ये तो ऐसा तो हो रहा है, बता रहे हो, ये सब चल लिया है। और मैं <laughs> भैया जा रहा हूँ कोई पार्टी वार्टी देखता हूँ, चुनाव आ रही है, कोई सांसद वगैरह का टिकट मुझे ही मिल गया, क्या मैं मैं यहीं बैठा रहूँगा? हाँ, वो आप लोग भी देखो, ट्राई तो करना चाहिए। हाँ नमस्कार।
आप देख रहे हैं दखल NEWS.